So hi guys and welcome back to my channel दोस्तो आज की वीडियो का tutorial बहुत यदा interesting है क्योंकि आज मैं आपके लिए लिए हूँ powder transition वाली वीडियो का tutorial अभी recently हारदिक शर्मा ने एसी एक वीडियो बनाई थी ऐसे clap करते हैं उसके बाद powder आता है उसके बाद होता कि आपने जो close है वो change होया था तो यही वाली वीडियो आज हम बनाना सीखेंगे कि कैसे आप यह को यह वीडियो बनानी है transition के अंदर मैंने इसके अंदर आपको दो transition बता हैं उसके बाद हम एडिट कर लेंगे इसको slow motion में edit कर लेंगे और यह आपको भी ऐसी कोई वीडियो पसंद आती है जो एक्टम unique हो तो आप मुझे Instagram पर message कर सकते हो Instagram ID मेरी यह है तो चलो अपन ऐसी वीडियो बनाते हैं और TikTok पर post करते हैं आपको सबसे पहले का करना है आपका camera open कर लेना है mobile को stand पर लगा देना है आपको सबसे पहले वीडियो को कैसे बनानी है तो आपको यह स्कीन पर देखो यह एसे मैं एक्ट किया था ऐसे हाथ को उपर रखने के बाद एसे मैं नीचे चल गया था ठीक है यह तो हो गया हमारा first dollar part अब हम second part को edit करने के लिए आपने जो पहले कपड़े पहने थे उन कपड़ों को तो हाथ में ले लेना है हाथ में लेने के बाद ऐसे आपको पकड़ना है उसको और ऐसे नीचे ले जाना है और नीचे ले जाने के बाद आपको एक्टिंग कर ले नहीं, जैसे सोंग की है, वैसे एक्टिंग कर लो, उसके बाद आप क्लैप करोगे, देखो यहाँ पर क्लैप कर रहा है, ठीक है, तो इसे आपको क्लैप कर देना है, और वीडियो को मतलब महीं पर ही छोड़ देना है, अब थर्ड आपको रिकोर्ट करना है, थर्ड आपको कैसे रिकोर्ट करना है, तो यहाँ पर आपको पेले तो पाउडर हाथ में ले लेना है, बहुत सारा पाउडर ले लेना है, हाथ में ज्यादा ही मतले लेना है, तो इतना पाउडर आप लेना कि यहाँ मतलब दुनला दु के बाद आपको प्लस का ऐकन पर क्लिक करके 9-16 ले लेना है उसके बाद आपको करना क्या है मीडिया पर क्लिक करना है आपको तीनों वीडियो को यहां पर ले लेना है पहले फर्स्ट लेना सेकंड लेना उसके बाद थर्ड वाली लेना तो यहां पर मैंने इन तीनों वीडियो के जो साउंड है वो मैं बंद कर देदा हूं तो यहां पर देखो मैंने हरदिक शर्मा की जो वीडियो थी वो लीती है तो यहां पर तो यहां पर मैंने ये वीडियो ले ली उसके बाद मैं क्या करूँगा सीजर पर क्लिक करके यहां पर एस्ट्रेक अडियों में कर दूँगा आप इस वीडियो का कोई काम नहीं है आपको डिलिट कर देना है ठीक है अब देखो नीचे सॉंग लग चुका है अब यहाँ पर हमको सूंग के अकोटिंग वीडियो को set करना है तो ऐसे आप पिज़े जूम कर लो वीडियो को और यहां पर आप जहां से acting करना start करते हो वो वाली position पर आपको रुख जाना है तो यहां पर देखो यह इस वाली position पर acting करता है और हाथ को नीचे ले जाता है ठीक है तो आप पीछे जाना है और जहां से आपने acting करना start किये वहां पर आपको रुख जाना है तोड़ा से पीछे यहां से हमने एक्टिंग करना है स्टार्ट की थी तो आप सीजर पर क्लिक करना ट्रिम टू लेफ्ट कर देना ठीक है अब आप वीडियो को चलाना उसके बाद आपने जहां पर हाथ को निचे लेगे था अपने हाथ यहां पर ठीक है तो आपको ऐसे कर दिया उसके बाद हम सेकंड वाली वीडियो पर चलते हैं अब सेकंड वाली वीडियो पर आपको आपने कपड़े को हाथ मिल या था और नीचे दखे ले थे तो जहां पर आपने दखे लेते उस वाली पोजिशन पर आपको रूख जाना है तो यहां पर देखो यहां से फोड़ा सा पीछे लेते हैं यहां से धखे लेते हैं टो यहां सा आगे यहां पर तो इसे वीडियो पर क्लिक करना सीजर पर कलिक करना या तो आप trim to left कर देना या फिर आप speed at play hit कर देना तो मैं speed at play hit कर देता हूँ अब यह देखो यह extra part है इसका हमारा कोई काम नहीं है तो इसको आप delete कर दो ठीक है अब आप एक बार वीडियो को चला के देख लो कि आपके इस वीडियो से सही आ रही है क्या मैंने आप इस song को mute कर रहा है तकि copyright आजाएगा इसके चक्कर में तो आप देख सकते हैं तो एकदम perfect आ रही है है ना यहाँ पर हमने ऐसे गए उसके बाद यह है तो यह तो हमारा काम हो गया अब हम यह से acting कर रहे है और जहाँ पर clap कर रहे है तो जहाँ पर हमने clap करी है ना उस वाली position पर आपको रुख जाना है तो यहाँ पर ऐसे चलाते हैं थोड़ा सागी लेते हैं थोड़ा सागी लेते हैं और यहाँ पर हम clap कर रहे हैं थोड़ा सा पीछे लेगे ठीक है यहाँ पर हमने clap करी ठीक है तो इस वाली पोजिशन पर आपको रुखके वीडियो पर क्लिक करके आपको सीधर पर क्लिक करना है और आपको ट्रिम टू राइट कर देना है ठीक है ट्रिम टू राइट हमने कर दिया उसके बाद हम चलाते हैं हम नेश्ट वाली लेयर लास्ट वाला पाटे है हमारा तो इसको हम जहां पर हमने पौडर को देको हाथ में लिया था और क्लैप किया था हुथवाली पोजिशन पर आपको रूख जाना है तो इसको हम चलाते हैं चलाते हैं यहाँ पर अपन देको क्लैप करेंगे यहाँ पटी गए तो थोड़ा सा पीछे लेना तो थोड़ा सा पीछे लेना यहां पटी है पीछो भी जहां पर हमारे कोई पोजिशन नीए तो आपको ऐसे वीडियो पर क्लिक करना है और आपको सीजर पर क्लिक करके अब इस वीडियो का हमारा कोई काम नहीं है तो इसको आप डिलीट कर दो क्योंकि यह एकडम परफेक्ट आ रहा है तो आप देख सकते हैं यहां पर आ रहा है उसके बाद आप यहां से अगर स्लो मोशन देना चाहते हो तो ऐसे वीडियो पर क्लिक करके सीजर पर क्लिक करके स्पीट प्ले हिट कर दो और यह वाला पार्ट आप स्लो मोशन में दिखा दो तो स्पीट कंट्रोल पर जाके 0.5 पर कर दो स्पीड ठीक है अब आपको वीडियो चला के देख लेना है कि हमारी वीडियो कैसी बनी है त तो इसए हमारी वीडियो और पिल ज़ादा बहुत य Parece लग रही है है तो इसको आपको सेट कर लेना तो आपके Song के आको्रम को यहां तक है तो इसको आपको तुरिम कर लेना है Song Tan और वीडियो पर क्लिक करे सीधर पर क्लिक करके ट्रिम तू रिट कर देना है ठीक है? तो यह song के according set हो गया है जहाँ पर मैंने song को बंद कर रहा है ताकि इसलिए copyright आजाएगा इसलिए बंद कर रहा है ठीक है उसके बाद आपको करना क्या है जहाँ पर आपको share पर क्लिक करना है और इस वीडियो का आपको export कर देना है export करने से पहला आपको इस icon पर क्लिक करके audio fade out को बंद कर देना है ठीक है तो आपका music जो है लो last तक बजेगा उसके बाद आपको share करना है और इस वीडियो को export कर देना है अब export करने के बाद last में हमारी वीडियो कुछ इस तरीके की दिखेगी इसको मैंने edit किया था जब tiktok प और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe जरूर कर लेना